आने वाले चोहर के लिए आजहम बनाएंगे गेहु के आटे से मालपुआ दुकान बेले जैसे बनाते हैं चासनी वाला मालपुआ और मालपुआ जो चासनी से पूरा भिगी हुई होता है और बहुत रसिला होता है उसी तरीके से आजहम बनाएंगे आप इसको देख सकते हैं कितने अच्छे से बनी हुई है, एक को तोड के पहले से मैं आपको चेक करके दिखाती हूँ, इसमें चास्टनी भरी हुई है, और अंदर तक अच्छे से चास्टनी गया है, आप देख सकते हैं, अंदर में कितना लेयर आया है, और इसको बनाने के लिए भी बहुत काम इंग लगता है, तो चले रेसिपी सुरू करते हैं, माल पुआ में जो थोड़ा सा मसाला हम डालेंगे पहले उसका तैयर करेंगे, तीन इलाइची ले ले लेंगे, इलाइची का जो कभरे उसको आधा निकाल के मैंने लिया है, ताकि कूटने के टाइम उसका सीट चोह पाउडर बन जाए, उसके साथ ले लेंगे, हाप टीस्पून सौंप, माल पुआ में सौंप पाउडर या सौंप को ऐसे या अख़ा डाला जाता है, लेकिन इलाइची और सौंप को हम दर्दरा करके कूट के उसको माल पुआ में डालेंगे, और इसका पाउडर बिल्कुल नहीं बन देंगे, बाकी को हम माल पुआ की बैटर में डालेंगे, माल पुआ के लिए गोल बनाने के लिए पहले रावल लेंगे, इसमेन ले लेंगे 2 कट़री गीछो के अटा, एक कटोरी या कप को आप मेजूरुमेंंट के लिए ले ले जिए, उसी में इसाहरी चीज को डालिए, एक कप हमने ले लिया यही दूसरा कप डियो के आटा जिसमें हम रोटी बनाते हैं यह ओही वाला आटा है इसके साथ मिक्स करेंगे बारिक वाला रवा हाप कप अगर आपके पास बड़ा वाला रवा है उसको ब्लेंड करके आप ले सकते हो टूटी स्पुन डालेंगे सककर चुटकी भर डालेंगे नमक नमक को आप स्किप कर सकते हो नहीं तो आट कर सकते हो यह अपस नाले उसके साथ हम डालेंगे कुटी होई सॉप और उसके साथ इलाइची पाउडर जो दोनों चीज को हम कुट के रखेते हैं यह वही वाला है सा के लिए जो बैटर होता है वो पोरिंग कंसिस्टंची में रहना चाहिए तो थोड़ा करके दूद डालेंगे और अच्छे से इसको मिलाते जाएंगे जैसे कि इसमें एक भी लंप्स ना रहा है एक साथ ज्यादा दूद नहीं डालना है ने तो हममारा अंदाज ही चला जाए आपमारा ह। मकायआ जाएंगे 2 तीसपुन दही यह प्रेस बाला दए है सारे चीज को फिर से एक बार मिक्स कर लेंगे माल पुआ तो बहुत तरह की बनता है जैसे कि पनिर माल पुआ हो या मेदे की माल पुआ हो लेकिन यह जो माल पुआ है साथ सब Sब से सस्थे मेंभी और कम चीज में बहुत सारे बन के तैर होता है आप देख सकते हो अभी यह जो गोल पोरिंग कंसिस्टंची में आ चुका है और इसमें मैंने टोटाल दो कप गुनगुनदु आड किया है इसमें अभी कलल लाने के लिए मैं आड करूंगी दो ड्रॉप्स औरेंज फूट कलर यह भी आप्शनाल है लेकिन इसको डालने से मालपुआ का कलर बहुत ही आच्छा आता है जैसे हलवाई वाले बनाते है ना उसी टाइप का यहां मैंने एक बूंद डाला है और एंज जेल फूट कलर आप अगर नर्माली पाउडर फूट कलर या लिकुइट फूट कलर जाता है इसलिए आप देख सकते हो कितना अच्छा कलर आ चुका है अभी हम आच्छे से इसको थोड़ा सा बीट कर लेंगे बीट करने के बाद बैटर को कवर करके 15 से 20 मिनित तक रेस्ट लेने देंगे जब तक बैटर सेट होता है हम चासनी मना के त्यार करेंगे चासनी के लिए वही सेम जो कटोरी में ने यूज किया हुआ था उसमें से ले लेंगे दो कटोरी शक्कर उसमें मिलाएंगे सेम क्वांटिटी में पानी यानि दो कटोरी पानी टोटाल हमने दो कटोरी मेदा लिये थे और हाप कटोरी रवा उसके लिए मैं सक्कर लिया दो कटोरी शक्कर और उसके साथ दो कटोरी पानी बीच पीच में इसको मिलाते हुए चासनी बना के तैयर करेंगी मालपवा के लिए चासनी हमको चाहिए वो नर्माल बाला चासनी है जैसे कि कोई भी तार वाला कंसिस्टन्सी में हमको चासनी नहीं चाहिए जब सक्कर और पानी मिलके उबलने लगे उसके बाद slow medium flame में हमको 2-3 मिनिट उबालना है और थोड़ा सा चिपशिपा बाला हमको चासनी त्यार करना है चासनी को उबलते हुए slow medium flame में अभी 3 मिनिट के उपर हो चुका है तो इसको और ज़्यादा उबालना नहीं है आप देख सकते हैं यह चुपचुपा कंसिस्टंची में आ चुका है तो अभी इसमें हम आड करेंगे दो कुटी हुई इलाइची का पाउडर उसके साथ ले लेंगे कुछ केसर की धागे अभी हम प्लेम को बन कर देंगे और चसनी को एक प्लेट में कभर करके रखेंगे ताकि माल पुओआ तलने के बाद गरम चसनी में माल पुओआ को डालना है 15 मिनिट हो चुका है बैटर भी अभी थोड़ा सा गड़ा हो चुका है सुखा आटा और रवा जो है वो पानी का अंग्स चोता उसको सोप करके गाड़ा हो गया है अभी हम इसमें डालेंगे चुटकी भर बेकिंग पाउडर ज्यादा नहीं डालना है बस एक चुटकी डालना है फिर से एक बार बेकिंग पाउडर और बैटर को आच्छे से मिला देंगे रिफाइंड ओइल को मैंने गरम किया हुआ है रिफाइंड ओइल को बहुत जादा गरम नहीं करना है गुनगुना रिफाइंड ओइल में हम मालपुआ को तलने के लिए डालेंगे एक बड़ा चमच हम बैटर ले लेंगे और एक जगा पर डालेंगे पहले हम एक मालपुआ को डाल के चेक कर लेंगे फिर दूसरा डालेंगे यह छोटा सा कड़ाई है इसलिए इसमें ज्यादा दो या एक ही हो सकता है बहुत ज्यादा तो नहीं डाल सकते नहीं तो मालपुआ आपस में चिपक जाएगा जैसे जैसे ये सीखता जाएगा तेल के उपर तक आ जाएगा अब देख सकते हैं अभी तेल के उपर मालपुआ आना सुरू हो गया है इसका मतलब तेल भी ठीक से गरम है और मालपुआ का बैटर भी सही है तो दूसरा जो मालपुआ है उसको साइड में डाल देंगे और एक चामच बैटर लेके साइड में डालना है दूसरा बला मालपुआ को अभी छोड़ देंगे हम चोटा सा कड़ाई है, बैटर की साथ चिपक जाएगा, इसलिए में उसको पकड़ के रखा था पहले हमको तेल को गरम करना है, तेल जब गरम हो जाएगा, उसको स्लो करके फिर माल पॉद की बैटर को डालना है थोई दिर बात फ्लेम को स्लो मिडियम करके इसको हम तलेंगे ज़्यादा गरम तेल में मालपुआ की बैटर को नहीं डालना है नहीं तो अंदर कच्छा रही जाएगा और उपर का कलर जल्दी से चेंच हो जाएगा तीन से चार मिनिट तक हम स्लो मिडियम फ्लेम में इसको फ्राय करेंगे जब तक इसका कलर चेंच होके यह आच्छे से फ्राय ना हो जाए मालपुआ को तलते हुए अभी 5 मिनिट के आसपास हो चुका है और इसका कलर भी चेंच हो चुका है अभी हम इसको तेल से निकालके ले लेंगे तेल से निकालने के बाद डायरेक्ट लेके गरम चासनी में डालेंगे अगर चासनी ठंडा हो जाए तो उसको थोड़ा सा गरम करके फिर उसको मालपुआ को डालना है 5-7 मिनिट के लिए चासनी में मालपुआ को रहने देंगे उसी टाइम हम दूसरा ब्याच मालपुआ फ्राइ कर लेंगे फ्लेम को मैंने स्लो कर दिया था सेम प्रोसेस में हम अभी फिर से दो मालपुआ डालेंगे ओयल में फ्लेम को स्लो कर देंगी जो मालपुआ को हम चासनी में डाले थे वो आच्छे से चासनी को सोक कर चुका है और उसका वेट भी हेवी हो चुका है जब मैं उठा रहे हूं पता चल रहा है पहले फ्लेम करने के टाई में कितना हलका था अभी हो चुका है दोनो मालपुआ को निकाल के एक प्लेट में ले लेंगे और दूसरी बार फ्लेम को हम चासनी में डाल देंगे इसी प्रोसेस में जितना भी हमारे पास बैटर है शारी की सारे मालपुआ को डाल के इसमें इसी तरीके से निकालते हुए चास्टनी से और दूसरी बैच डालना है इसको भी हम 5-6 मिनिट के लिए छोड़ देंगे मालपुआ अभी रूम टेंपरेचर में आ चुका है चास्टनी से में जो जो मालपुआ को निकाला था उसको में अभी लेके आई हूँ मालपुआ को थोड़ असा हम सजा देंगे कटी हुई पिस्ता से यह अप्षनाल है फिर भी पिस्ता या कोई भी ड्राइपुट्स अगर सुईट के उपर हम डालते है उसका लुक्स भी ज्यादा अच्छा आता है और खाने के लिए भी यह ज्यादा टेश्टी लगता है सर्विंग के लिए मालपुआ तो अभी हमारा तैयर हो चुका है एक मालपुआ को तोड़ के में चेक करके आपको दिखाते हूँ अंदर चास्नी से भरी हुई है उपर से ही आपको पता चल रहा होगा अगर हम इसको तोड़ते हैं तो अंदर भी लेयर आया हुआ है अब देख सकते हैं और चास्नी पुरा भरी हुई है अंदर तक इसको हम रखके दो तीन दीन तक खा सकते हैं आने वाले चोहर में आप भी एक बार आटे की माल पुआ घर में जरूर बनाए देखना बहुत जादा भी बनेगा और अथ्छी से बन के त्यार होगा रेसिपी के बारे में आपके मन में जो भी कोश्चिन से कमेंट सेक्शन में सेर करें इस तरीके की बहुत सारे नई नई रेसिपी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और राइट सेट में जो बेल आइकन है उसको क्लिक करके अल नोटिफिकेशन बेल को अन करें आल नोटिफिकेशन बेल को अन करने से मैं जो भी वीडियो अपलोड करूंगी वो नोटिफिकेशन की रूप में आपके पास पहुंच जाएगा